चलिए मैं आपके साथ एक एग्जांपल शेयर करता हूँ। मेरे ऑफिस में तीन इलेक्ट्रिसिटी के मीटर है, तो आपको तीन मीटर है तो तीन बिल आने वाले हैं। तो तीनों बिल की अगर मुझे टैली में Entry पास करनी है तो मैं क्या करता हूँ, टैली में पेमेंट वाउचर में चला जाता हूँ। पेमेंट वाउचर में डेबिट साइड में इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस का लेजर बनाता हूँ। तीनों बिल की जो टोटल अमाउंट होती है, मतलब तीनों मीटर की जो टोटल अमाउंट है वो यहाँ पे डेबिट साइड में डाल देता हूँ ट्वेल्व थाउजेंड और बैंक से पेमेंट कर देता हूँ। ये Entry तो बिल्कुल सही है, लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम है दोस्तों। तो प्रॉब्लम क्या है कि अगर मैं तीनों मीटर की अलग-अलग अमाउंट देखना चाहता हूं तो यहाँ पे मैं नहीं देख सकता हूं, क्योंकि मैंने इन तीनों को ऐड करके यहाँ पे पास कर दिया। अगर मुझे बॉस या मेरा सीनियर पूछता है कि भाई मुझे एक काम करो कि तीनों मीटर की अमाउंट दिखा दो कितनी है, तो मैं टैली में नहीं दिखा पाऊंगा, लेकिन मुझे फिर वो बिल दिखाने पड़ेंगे कि कौन से बिल का अमाउंट कितना है। तो ये सारी चीज़ें करने से अच्छा है कि मैं टैली में इनका रिकॉर्ड नहीं रख पाऊँगा क्या? ज़रूर रख पाऊंगा दोस्तों। तो आज का ये वीडियो है कि एक ही एक्सपेंसेस के अंदर, टैली के एक ही इलेक्ट्रिसिटी के एक्सपेंसेस के अंदर एक ही कैटेगरी के अगर एक्सपेंसेस है, जैसे कि अलग-अलग तीन मीटर है, मीटर के बिल है, तो हम वो एक ही वाउचर के अंदर कैसे पास करेंगे इसके बारे में। अगर आप नहीं जानते हैं टैली का ये यूनिक फीचर तो वीडियो आपको पूरा देखना पड़ेगा। हाँ, अगर आप एक accountant हो, टैली के स्टूडेंट हो या tally operator जिसे हम बोलते हैं, तो आपको ये ज़रूर जानना होगा कि कैसे हम पास करते हैं एक ही वाउचर के अंदर सेम कैटेगरी के मल्टीपल एक्सपेंसेस की Entry.
तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। मैं सतीश, learn more चैनल में आप सबका स्वागत करता हूं। Let's begin. लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बताऊं कि आप अगर नए हो मेरे चैनल पे और आप सीखना चाहते हैं एक्सेल के tips and tricks, Tally course और टैली के टिप्स एंड ट्रिक्स, तो आपको करना होगा मेरा चैनल सब्सक्राइब और सब्सक्राइब के बाजू में जो बेल आइकॉन दिया उस पर भी क्लिक करना होगा। चलिए बढ़ते हैं आज के टॉपिक।
तो जी हाँ दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको कहा कि हमें पास करनी है इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस के अंदर तीन अलग-अलग मीटर के एक्सपेंसेस की डिटेल्स। तो कैसे होगा, उसके लिए आपको करना क्या है, एक टैली का फीचर्स आपको एक्टिवेट करना पड़ेगा और उसके लिए सिंपली आपको प्रेस करना है आपके टैली के अंदर एफ इलेवन। जैसे आप एफ इलेवन प्रेस करते हो, यहाँ पे आप देख सकते हैं accounting features, inventory features and statutory features ऐसे ऑप्शन आ रहे हैं। अब इसमें हमें अकाउंटिंग फीचर्स में जाना है, जो कि हमें इसमें कॉस्ट सेंटर एक ऑप्शन इनेबल करना है। अब इस कॉस्ट सेंटर की मदद से होता क्या है, हम इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस के ही नहीं दोस्तों, टेलीफोन नंबर से आपके पास या फिर स्टेशनरी है, ऐसे बहुत सारे एक्सपेंसेस के अलग-अलग कैटेगरीज हो सकती है जिसमें मल्टीपल एक्सपेंसेस आते हैं, वो सब सेम कैटेगरी के अगर है तो एक ही Entry के अंदर रख सकते हैं। मतलब कैसे, जैसे आपके ऑफिस में टेलीफोन से और टेलीफोन के अलग-अलग बिल आते हैं, तो चार टेलीफोन्स के अलग-अलग बिल का आपको रिकॉर्ड एक ही Entry के अंदर रखना है तो, तो ज़रूर रख पाएंगे इस फीचर्स की मदद से। तो यहाँ पे करना क्या है, इस फीचर्स को एक्टिवेट करना है बस। ये अकाउंटिंग फीचर्स के अंदर है और अकाउंटिंग फीचर्स के अंदर आने के बाद आपको यहाँ पे मेंटेन cost centres को यस करना है, साथ ही में maintain more than one payroll और cost category, ये वाला ऑप्शन यस करना है। अभी इसमें जो पेरोल ऑप्शन दिया है ये हम नहीं देख रहे, मतलब यहाँ पे दिया है maintain more than one payroll, तो पेरोल हम लोग नहीं कर रहे दोस्तों, हम क्या कर रहे हैं, cost category कर रहे हैं, more than one cost category के बारे में स्टडी कर रहे हैं। पेरोल के बारे में आप सीखना चाहते हो तो मेरी tally की सीरीज चालू है जो कि फेसबुक पेज पे है और फेसबुक पेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जहाँ पे ऑलरेडी दस लेक्चर मैंने अपलोड किए हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हो ऐसा कुछ जानना कि पेरोल वगैरह tally में कैसे करते हैं, तो वहाँ पे उस पेज पे जाके पहले से वीडियो देखना चालू कीजिए, आपको मिल जाएगा पेरोल का वीडियो भी आगे आने वाले वीडियोज़ में। फिलहाल तो आगे बढ़ते हैं यहाँ पे कि हम cost category एक्टिवेट करना चाहते हैं और कॉस्ट सेंटर, तो दोनों चीज़ें मैंने यहाँ पे इनेबल कर दी स्क्रीन पे और इसे एक्सेप्ट करना है। बार बार इंटर करने से अच्छा आप एक्सेप्ट कीजिए। चलिए अब मैंने इसे एक्सेप्ट कर दिया। अब आगे करना क्या है, आगे आपको यहाँ पे एस्केप करके अकाउंट्स इंफो में चले जाना है। अकाउंट्स इंफो के अंदर एंटर कीजिए। अकाउंट्स इंफो के अंदर आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है cost centres, cost category, ये दोनों नए ऑप्शंस आपको मिल रहे हैं। चलिए cost category पे एंटर कर देते हैं। अब cost category में क्रिएट ऑप्शन आ रहा है, उस पर भी एंटर कर देते हैं। तो cost category क्रिएट करना कैसे और क्या होता है cost category, ये समझ लेते हैं। तो इसके लिए मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ कि सबसे पहले मैं cost category ले रहा हूँ मीटर नंबर्स। अब ये मैं क्यों ले रहा हूँ मीटर नंबर्स, तो हमें मीटर नंबर्स इसलिए लेना है क्योंकि हमें मल्टीपल यहाँ पे एक्सपेंसेस इसमें रिकॉर्ड करने हैं, मीटर नंबर ऐड करने हैं उसके लिए। उसके बाद मैं यहाँ पे दूसरा भी लेता हूँ, जैसे मेरे पास टेलीफोन एक्सपेंसेस है इसलिए मैं टेलीफोन नंबर्स ले रहा हूँ। यहाँ पे आप जो कैटेगरीज लेना चाहते हो उतनी कैटेगरीज ऐड कर सकते हैं। स्टेशनरी आइटम्स लेना है या स्टेशनरी खाली वर्ड लिखा तो भी चलेगा, ये कस्टमाइज आप कर सकते हैं अपने हिसाब से जो भी नाम देना है। चलिए ये मैंने क्रिएट किया है cost category. आपको ऐसी cost category क्रिएट करनी है, एंटर एंटर एक्सेप्ट सेव कर देना है। अब cost category क्रिएट करने के बाद आपको cost centres क्रिएट करने हैं दोस्तों। आपको करना क्या है, cost centres क्रिएट करने के लिए कॉस्ट सेंटर पे एंटर कर देना है, सिलेक्ट करके क्रिएट पे एंटर कर देना है। और यहाँ पे ऊपर आपको दिखाई दे रहा है पहले स्टेशनरी आइटम आ रहा है, लेकिन यहाँ पे मुझे स्टेशनरी आइटम नहीं, पहले मीटर नंबर्स क्रिएट करने हैं। तो बैक स्पेस कीजिए। राइट साइड में यहाँ पे देख सकते हैं लिस्ट ऑफ कैटेगरीज आ रही है, मीटर नंबर, स्टेशनरी आइटम्स और टेलीफोन नंबर्स, और प्राइमरी cost category भी आ रही है जो कि हमने नहीं बनाई लेकिन पहले से रहती है tally के अंदर। तो फिलहाल हमें मीटर नंबर्स लेने हैं यहाँ पे, तो मैं मीटर नंबर्स ले चुका हूँ यहाँ पे और मीटर नंबर्स के अंदर मीटर नंबर ऐड करूँगा। तो मीटर नंबर यहाँ पे मैं सपोज एक इस तरह से एग्जांपल के तौर पे ऐड कर रहा हूँ। तो दूसरा मीटर नंबर यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ one two three four five six, and तीसरा मीटर नंबर ऐड कर रहा हूँ यहाँ पे three two one four six, ऐसा लाइक this example ले रहा हूँ मैं। तीन मीटर मैंने ऐड किए, cost centres क्रिएट किए। अब कॉस्ट सेंटर मीटर नंबर के तो हो गए, टेलीफोन नंबर्स के लेने तो आप यहाँ पे टेलीफोन नंबर्स ऐड कीजिएगा। यहाँ पे कोई भी एग्जाम्पल टेलीफोन नंबर मैं यहाँ पे ले रहा हूँ फिलहाल। आप अपने ऑफिस के टेलीफोन के नंबर्स यहाँ पे ऐड कर सकते हैं जिसका बिल आता है वो सब। उसके बाद आपको बैक स्पेस करना है और यहाँ पे स्टेशनरी आइटम सेलेक्ट करना है। इसमें आप क्या-क्या खरीदोगे वो आपको लेना है। स्टेशनरी आइटम्स में पेन बॉक्स, इरेजर्स वगैरह वगैरह वगैरह। तो ये सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे क्रिएट कर दी है। अब आपको पता है कि मैंने cost centres भी बनाए, cost category भी बनाए। जितने भी कॉस्ट कैटेगरीज आपको बनाने आप बना सकते हैं, cost centres भी आप बना सकते हैं। जितने अलग अलग कैटेगरीज के एक्सपेंसेस है वो सब आप यहाँ पे क्रिएट कर लो। फिर आपको जाना है कहाँ पे, अकाउंटिंग वाउचर्स में दोस्तों। एस्केप करके आप गेटवे ऑफ tally में आकर अकाउंटिंग वाउचर में आ जाइएगा। अकाउंटिंग वाउचर में आने के बाद पेमेंट वाउचर के लिए F5 press कीजिए। ऑलरेडी मेरा पेमेंट वाउचर ही चालू है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पेमेंट वाउचर में आ चुका हूँ मैं। अब आपको करना क्या है, इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस लेना है और अमाउंट डाल देना है। लेकिन इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस लेजर आपको बनाना पड़ेगा तो आप अल्ट सी करते हैं। मैं फिलहाल इसको एडिट करना चाहता हूँ, कंट्रोल एंटर। कंट्रोल एंटर याद रखिए कोई भी लेजर एडिट करने के लिए। अब इसमें मैंने एडिट इसलिए किया क्योंकि आपको ये दिखाने के लिए कि यहाँ पे एक ऑप्शन आता है कॉस्ट सेंटर आर एप्लीकेबल, ये येस रहना चाहिए जो कि ऑलरेडी येस है। एक्सपेंसेस के लिए ये येस ही रहता है, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के लिए। तो आपको यहाँ पे इसे येस करना ज़रूरी है, तभी आपको ये कॉस्ट सेंटर अलोकेशन का टेबल आगे मिलने वाला है। देखते हैं वो टेबल कौन सा है। यहाँ पे अमाउंट डालिए, बिल कितना आया था आपका, ट्वेल्व थाउजेंड बिल आया है तो ट्वेल्व थाउजेंड मैंने ऐड किया। अब एंटर कीजिए, जैसे आप एंटर करेंगे कॉस्ट अलोकेशन का टेबल आपको मिल रहा है, दिख रहा है, दे रहा है cost allocation for electricity up to twenty, up to twelve thousand दोस्तों। तो यहाँ पे करना क्या है, cost category आप सिलेक्ट करोगे। cost category क्या थी मेरी, तो cost category क्या है मेरी, मीटर नंबर्स। तो एम ई टी टाइप करो, यहाँ पे आपको राइट साइड में दिखाई देगा मीटर नंबर्स आ रहा है। और उसके बाद यहाँ पे तीन मीटर्स आपको दिखाई दे रहे हैं, तीनों का अमाउंट आपको लिखना है एक वन बाय वन करके। इस तरह से आप ले सकते हैं। दूसरा अमाउंट तीन हज़ार है, दूसरा तीन, और तीसरा मीटर यहाँ पे ले रहा हूँ मैं जिसका भी तीन हज़ार है। तो तीनों मीटर को यहाँ पे मैंने अमाउंट डिवाइड किया, अलोकेशन किया कॉस्ट का। आप देख सकते हैं जो भी अलग अलग बिल आया है वो आप यहाँ पे एंटर कीजिए, अलग अलग बिल के फॉर्मेट के हिसाब से, अलग अलग अमाउंट के हिसाब से यहाँ पे वो कैलकुलेशंस करके हो जाएगा। तो यहाँ पे बैंक ऑफ इंडिया से मैंने इसको पे कर दिया। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप कॉस्ट सेंटर्स से क्या बेनिफिट हुआ है। एक ही वाउचर के अंदर तीन मीटर की डिटेल्स भी हमने मेंटेन की और साथ ही में इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस का एक ही लेजर मैंने बनाया और उसकी एंट्रीज यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी हैं। तो मुझे इसके लिए अलग अलग तीन लेजर बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ी, तीन वाउचर भी ज़रूरत नहीं पड़ी, बस मुझे cost centres बनाने हैं और एक ही एंट्री के अंदर एक्सपेंसेस को इस तरह से मैं एलोकेट कर सकता हूँ दोस्तों। ये कॉस्ट सेंटर का बेनिफिट होता है। हाँ जी, एक और बात, अगर आप ये कॉस्ट सेंटर यहाँ पे नहीं डिस्प्ले करना चाहते तो कोई बात नहीं, बस आप F12 button press कीजिए। F12 करने के बाद दोबारा F12 कीजिए, क्योंकि हमें यहाँ पे मोर ऑप्शंस में जाना होगा। उसके लिए more options, press F12 for more options. तो चलिए यहाँ पे मोर ऑप्शंस में जाते हैं हम, उसके लिए F12 में दोबारा प्रेस करता हूँ। यहाँ पे आ रहा है शो कॉस्ट सेंटर डिटेल्स, ज़रा आपको मैं दिखा देता हूँ जूम करके। शो कॉस्ट सेंटर डिटेल्स ऐसे फिलहाल मैं इसे कर रहा हूँ नो और control A. Now look at here दोस्तों, क्या आ रहा है? कॉस्ट सेंटर्स हाइड हो चुके हैं। यस, कैसे हाइड करना है समझ गए होंगे आप, उम्मीद करता हूँ। ये सिंपल है, कॉस्ट सेंटर अगर व्यू करने हैं तो आपको दोबारा प्रेस करना होगा यहाँ पे F12 और F12 करने के बाद दोबारा F12 और इसमें यस कीजिए, कॉस्ट सेंटर डिस्प्ले होंगे। मतलब आप Entry में डिस्प्ले करना चाहते हैं, नहीं करना चाहते आपके ऊपर है, लेकिन वो वहाँ पे Entry में रहेंगे, डिलीट नहीं होंगे, अपने घर ऐड किए रहेंगे। तो इस तरह से तो एक ही Entry के अंदर हम मल्टीपल एक्सपेंसेस ऐड कर सकते हैं। ये था उसका ट्रिक दोस्तों। अब मैं इसे एक्सेप्ट करके आपको और एक एग्जांपल दिखा देता हूँ। जैसे आप टेलीफोन नंबर्स का ले सकते हैं या फिर स्टेशनरी का ले सकते हैं। टेलीफोन का आप करके देखिए, मैं स्टेशनरी का दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे मैं नया लेजर बना रहा हूँ अल्ट सी प्रेस करके, stationery expenses, indirect expenses, okay that's it. And now what will be the amount. यहाँ पे अमाउंट रहेगा स्टेशनरी एक्सपेंसेस का, सपोज फाइव हंड्रेड रुपीज़ का स्टेशनरी मैंने खरीदा है। यहाँ पे रहेगा स्टेशनरी आइटम्स, जो कि आपको राइट साइड में दिखाई दे रहा है, लिस्ट ऑफ कैटेगरीज, इसमें मैं स्टेशनरी आइटम्स ले रहा हूँ। और यहाँ पे इरेजर्स कितने के लिए मैंने इरेजर्स, इरेजर्स लिए 200 के। इरेजर्स आपको ज़्यादा मिस्टेक्स है तो 200 की पड़ेंगे, ज़रूरी लेना। हम्म, मजाक कर रहा हूँ भाई। पेन बॉक्स लेते हैं यहाँ पे डेढ़ सौ रुपये के, और पेंसिल बॉक्स लेते हैं डेढ़ सौ रुपये के। चलिए ये स्टेशनरी मैंने ख़रीदा है और इसकी Entry यहाँ पे हो चुकी है। तो आप इस तरह से Entry कर सकते हैं दोस्तों। ये आपको उम्मीद है कि समझ में आया होगा और अच्छा भी लगा होगा। ये टॉपिक अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक बटन पे क्लिक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और मेरे चैनल पे computer tips, mobile tips, Excel tips, बहुत सारे वीडियोज़ है, वो भी देखने की ज़रा कोशिश कीजिए। मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, लेकिन एक बात और बताना चाहूँगा कि मेरा कंप्लीट टेक्नोलॉजी करके एक और चैनल है, उस पर भी विजिट करके computer tips and mobile tips देखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर। सीखते रहो, सिखाते रहो, मेरे वीडियोस देखते रहो। Bye bye.